Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, अपोलो हॉस्पिटल पे हमारे पूरे टारगेट अचीव हो गए हैं और आज जो मैं एनालिसिस करने वाला हूं, अब ध्यान से सुनिए क्योंकि आपको लॉस ना हो, ठीक है। और जो भी अपोलो हॉस्पिटल में रिसेंटली बाई किए हैं दोस्तों, आपको क्लियर इंडिकेशन देना चाहता हूं कि अभी के लिए फार्मा सेक्टर में काम मत करिए, जितना हो सका उतना आप मीडिया सेक्टर पे काम करने की कोशिश करिए, सीमेंट सेक्टर, स्टील सेक्टर पे, मेटल्स पे काम करने की कोशिश करिए, फार्मा को छोड़ दीजिए। सब भाग गए, औरबिंदो फार्मा भागना था भाग गया, सभी स्टॉक्स भाग गए एंड कैडिला भाग गया। पहले सिप्ला फॉल करना स्टार्ट करा, उसके बाद औरबिंदो फार्मा, अब उसके बाद अपोलो हॉस्पिटल। अब पूरे पूरे स्टॉक्स इंडिकेट कर रहे हैं कि स्टॉक मार्केट में फार्मा स्टॉक्स गिरने वाले हैं। उसका बहुत बड़ा रीज़न भी समझाता हूँ। स्टॉक मार्केट में कभी भी कौन सा भी ब्रेकडाउन लेवल पार करके स्टॉक जाता है, यहाँ पे देख लो, ब्रेकडाउन लेवल पार करके स्टॉक जाता है, वो स्टॉक को इसी ब्रेकडाउन लेवल का सपोर्ट लेके ऊपर भागना पड़ेगा। यानी जो मेजर सपोर्ट मिलनी चाहिए अपोलो अपोलो हॉस्पिटल्स को, वो यहाँ पे मिलनी चाहिए 5349। अगर 5349 लेवल ब्रेक कर रहा है तो ये भी ब्रेकआउट लेवल ब्रेक करेगा, ये भी ब्रेकआउट लेवल ब्रेक करेगा और 200 EMA कौन से नियरेस्ट ब्रेकआउट पे जाएगा, उस नियरेस्ट ब्रेकआउट का सपोर्ट लेगा, वरना 200 EMA के रिजेक्शन के साथ प्रीवियस ब्रेकआउट्स पे काम करने की कोशिश करेगा, रिसेंट ब्रेकआउट्स पे काम करने की कोशिश नहीं करेगा अपोलो हॉस्पिटल। ये क्लियर इंडिकेशन है। और मैं क्यों बता रहा हूँ कि अपोलो फार्मा, अपोलो हॉस्पिटल्स गिरने वाला है, इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि स्टॉक के अंदर यहाँ पे स्टॉक ओवरसोल्ड कहीं पर भी नहीं, सोल्ड हुआ, ओवरसोल्ड नहीं हुआ, यहाँ पे ओवरसोल्ड नहीं हुआ, यहाँ पे ओवरबॉट हुआ। इसका मतलब स्टॉक हर बार बिना ओवरसोल्ड किए हुए अप्रिसिएट करते हुए आया, समझ गए। यहाँ पे ओवरसोल्ड हुआ, उसके बाद कहीं पर भी स्टॉक ओवरसोल्ड नहीं हुआ एंड स्टॉक के अंदर मल्टीपल ओवरसोल्ड जोन भी आने वाला है। अभी क्या ओवरबॉट चला, अभी ओवरसोल्ड करते हुए स्टॉक प्रॉपर ब्रेकआउट पे आने वाला है, वरना स्टॉक को कोई भी नहीं खरीदेंगे, कोई भी इंटरेस्टेड नहीं रहेगा स्टॉक को इस प्राइस में खरीदने के लिए, ये बात याद रख लो। इसीलिए अब हॉस्पिटल क्या करेगा, धीरे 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 सेलिंग फॉर्म करने की कोशिश करेगा, जिस सेलिंग में बायर अभी यहाँ पे कैच होने के चांसेस ज्यादा से ज्यादा है दोस्तों। तो मैं क्लियर सजेस्ट करूंगा कि अपोलो हॉस्पिटल में अभी नहीं, थोड़े दिन के लिए काम मत करो। अभी अपोलो हॉस्पिटल ट्रेड करने के लिए थोड़ा रिस्की है दोस्तों। यही था मेरा अपडेट अपोलो हॉस्पिटल पे। अगर आपको स्टॉक्स पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.